की हाल चाल बा। और इसके अलावा मैं कुछ और ज़्यादा नहीं बोल सकती। यस yes, बहुत चुलबुली है ये कैरेक्टर ज़्यादा रिवील नहीं करना है मुझे बाय the way.
नमस्कार, और मैं नीजू और स्वागत करता हूं आप लोगों का किस पर, तो भोजपुरी कनेक्ट पे। तो जी हाँ, इस समय मेरे साथ पता है कौन है? भोजपुरी इंडस्ट्री में सनसनी मचा चुकी है पहली फिल्म Mera Bharat Mahan, यानी कि पावर स्टार pawan singh के साथ मचाने वाली हैं गदर। जी हाँ, जिस तरीके से सिर्फ कुछ इंटरव्यू, मात्र एक ही इंटरव्यू से भोजपुरी इंडस्ट्री के जो ऑडियंस है खोज रहे हैं कि भैया आप इंटरव्यू कीजिए किसका, गरिमा जी का। तो सबसे पहले मैम को हमने कैमरे पे पकड़ा है, कहाँ पे, Mera Bharat Mahan के सेट पर ही। तो सबसे पहले मैम का स्वागत करते हैं। मैम स्वागत है,
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
कैसे हो मैम?
मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो?
बस फर्स्ट क्लास। भाई साहब कैमरा मैन जी पहले दिखाओ मैडम का लुक, येलो येलो क्या लग रही हो मैडम। मैम Mera Bharat Mahan क्या कहना चाहेंगे एक शॉर्ट शब्द में?
ये शॉर्ट शब्द में यही कहना चाहूँगी कि परफेक्ट फिल्म है और you know बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, गॉड की ब्लेसिंग है मेरे पे जो मुझे इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी मिली इस मूवी में काम करने का।
पावर स्टार के साथ पहली फिल्म, जिस तरीके से चर्चाएं का बाजार गर्म है, लोग कह रहे हैं कि मैडम के बारे में क्यूरियोसिटी है, भाई क्या कर रही हैं, किस तरीके का रोल है, एकदम काफ़ी ज़्यादा सर्च किया जा रहा है, क्या कहना चाहेंगे?
मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी कि जैसे डायरेक्टर्स और हमारे जितने भी बड़े कलाकार हैं उन, उन्होंने एक्चुअली ज़्यादा अपने किरदार के बारे में बताने के लिए मना किया गया, लेकिन इतना कहूँगी कि ये थोड़ा मॉडर्न कैरेक्टर है और किस तरीके से पवन जी के साथ मेरी केमिस्ट्री है वो सब आपको ये फिल्म देखने के बाद पता चलेगा कि मेरा किरदार क्या है और पवन जी के साथ मेरा कैसा ट्रैक आगे बढ़ता है और कैसे केमिस्ट्री डेवलप होगी। तो आपको उसके लिए ज़रूर ये फिल्म देखनी होगी।
सिंपल सी बात है, मैडम ने फिर से वही कहा है कि भाई साहब कैरेक्टर रिवील करना ही नहीं है, और मज़ा भी तभी आता है जब सत्तर एम एम की स्क्रीन पे देखना हो। Madam power star mega star Ravi Kishan, दो जबरदस्त जोड़ी जो कि भोजपुरी इंडस्ट्री के भगवान माने जाते हैं, क्या कहें?
मैं खुद को बहुत लकी मानती हूँ कि मुझे ये अपॉर्चुनिटी मिली, रवि जी और पवन जी के साथ काम करने का मौका मिला, because अ, उनका एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है मुझसे और जब आप ऐसे अच्छे कलाकार के साथ काम करते हैं तो आपको बहुत सीखने मिलता है और काफ़ी कुछ सीखने मिला है और सीखती रह रही हूँ। अब भी अभी कुछ, कुछ ही दिन बाकी ये प्रोजेक्ट को फिनिश होने में। अ, उम्मीद करती हूँ कि यहाँ से जब वापस मुंबई पहुँचूँगी तो कुछ ना कुछ भरपूर एक्सपीरियंसेस अच्छे अपने साथ लेकर जाऊँगी।
सिंपल सी बात है, एक्सपीरियंस लेके जाएंगी मैडम, लेकिन जिस तरीके का चर्चा है ना मैडम, ये बात बताइए, फिल्म आपको पहले मिली कैसे, किस तरीके से आपने, आपको देवेंद्र जी ने फिल्म का ऑफर किया?
यस।
सो uh, मैं देवेंद्र जी को पहले से जानती नहीं थी और ना मतलब उन्हें मेरे वर्क के बारे में पता था। मुझे ये फ़िल्म ऑफ़र की गई। देवेंद्र जी ने जब मुझे फ़र्स्ट टाइम बुलाया कॉल करके और उन्होंने ये फ़िल्म के बारे में जब मुझे इंट्रोड्यूस किया और मेरे कैरेक्टर के बारे में मुझे बताया कि ये सब होगा, तभी वो एक इंस्टिंक्ट था, एक आपकी वो दिल की आवाज़ होती है कि आपको ये फ़िल्म करनी ही है, क्योंकि और वही शायद वही चीज़ थी मेरे अंदर जिस वजह से मैंने हाँ बोला और I guess अब वो मेरा सही डिसीजन था।
मैम फ़िल्म के बारे में कहेंगे, फिर से वही क्वेश्चन, फ़िल्म के मैम कितना आपके आपके मिजाज के हिसाब से कैरेक्टर आपको मिला है?
एग्जैक्टली, मुझे ये कैरेक्टर प्ले करके बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है क्योंकि काफ़ी मॉडर्न है, जैसी मैं रियल लाइफ में हूँ उससे थोड़ा मिलता जुलता है, लेकिन ये काफ़ी अलग है और यहाँ की लैंग्वेज भी सीखने का मुझे मौका मिला है, सो डेफिनेटली मैं इंजॉय कर रही हूँ।
चुलबुली अंदाज, मस्ती भरा अंदाज।
यस, बहुत चुलबुली है ये कैरेक्टर, ज़्यादा रिवील नहीं करना है मुझे बाय the way.
Simple सी बात है भाई साहब, मैडम ने रिवील नहीं करना, लेकिन हमारा काम है खोद के पूछना ही है। मैम फ़िल्म, टीवी सीरियल जिस तरीके से आप धमाका मचाते, स्टार प्लस पे गर्दा मचा चुके हैं, भोजपुरी आने का उद्देश्य कैसे आपको लगा कि भोजपुरी में भी आपको आना चाहिए?
फिर से मेरा वही जवाब होगा कि एक्चुअली ये नहीं सोचा था कि मुझे भोजपुरी करनी है, हिंदी करना है, ऐसा कुछ नहीं है। मुझे काम से प्यार है, एक्टिंग से प्यार है और जब ये फ़िल्म मेरे सामने लाई गई, ये स्टोरी जब रिवील की मेरे सामने, शायद वही चीज़ थी जो मुझे इतनी अट्रैक्ट और इतनी भा गई, जिस वजह से मैंने ये मूवी के लिए येस कह, कह दिया।
फ़िल्म आपका Mera Bharat Mahan बनने से पहले भी बनी भी नहीं है, अभी शूट चल रही है और 1.5 में बिक चुकी है फ़िल्म।
ओह यस,
हाँ, तो इसके बारे में कुछ आपकी जानकारी है?
I guess ये जब मैंने ये फ़िल्म ली थी तभी मुझे बहुत लकी फील हो रहा था और I guess अब इतनी सारी गुड न्यूज़ मिल रही है ये फ़िल्म में आने के बाद कि इतने अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ ये फ़िल्म को मिल चुकी है और इतनी सारी गुड न्यूज़ मिल रही है, तो I guess ये और भी ज़्यादा हमारे लिए एक ब्लेसिंग है। सो I guess बहुत मैनी मैनी कंग्रेचुलेशन सारे कलाकारों को और I hope ये फ़िल्म और भी ज़्यादा सक्सेस करे।
आपको पता है पावर स्टार pawan singh ने एक रिकॉर्ड बनाया है, बादशाह को भी पीछे छोड़ दिया है, होली का गाना है, क्या कहना चाहेंगे?
जी। डेफिनेटली वो है ही ऐसे स्टार कि जिन्हें देखकर लोग इतना उन्हें प्यार करते हैं, तो वो डिज़र्व करते हैं। सो, मैं मैं खुद ज़्यादा खुश हूँ और मैंने उन्हें पर्सनली जाके कंग्रेचुलेशन किया था, तो I am very happy for him.
Cake वेक कटा, पार्टी हुई?
पार्टी बाकी I guess वो अभी शूटिंग का थोड़ा स्ट्रेस है कि एक बार अच्छे से शूटिंग पे पूरे सीन्स में सबका ध्यान है। सीन्स के बाद जब एक बार ये फिनिश हो जाए प्रोजेक्ट तो डेफिनेटली पार्टी तो होने वाली है।
भाई साहब पार्टी वाला वीडियो जल्दी आएगा, मैडम भी आपको दिखेंगे और ये इंटरव्यू भी आपको अपलोड करूंगा।
यस।
भाई साहब एक बात बता दो, मैडम का लुक कैसा लग रहा है फटाफट इस वीडियो में ना कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैम हिंदी प्रोजेक्ट के बाद भोजपुरी में और भी कोई प्रोजेक्ट आने वाली है?
यस यस, भोजपुरी का अभी काफ़ी सारे मुझे ऑफर्स मिलना शुरू हो गए हैं, विच इज़ बहुत बड़ी बात है ये मेरे लिए। बाकी हिंदी में तो ऑलरेडी प्रोजेक्ट्स लाइंड अप है, तो इसके बाद मैं हिंदी प्रोजेक्ट भी शूट कर रही हूँ, साथ में साथ मैं ये भोजपुरी फिल्म भी शूट कर रही हूँ, तो काफ़ी काम ऑलरेडी लाइंड अप पे है।
मतलब हिंदी और भोजपुरी को दोनों को बैलेंस करके पकड़ के रखना है।
जी, <laughs> क्योंकि काम काम होता है, चाहे वो हिंदी हो या भोजपुरी हो।
अपने अंदाज में क्या कहना चाहेंगे अपने फैंस के लिए, भोजपुरिया फैंस के लिए, हिंदी फैंस के लिए, क्योंकि ये चैनल है भोजपुरी वालों का, तो भोजपुरी अंदाज में हो जाए जो आपने अभी तक जौनपुर में सीखा है।
डोंट माइंड, लेकिन मैंने एक वर्ड बहुत अच्छे से सीखा है कि हाल चाल बा, और uh, इसके अलावा मैं कुछ और ज़्यादा नहीं बोल सकती <laughs> क्योंकि बट आई रियली होप कि आप लोग मुझे बहुत प्यार करें और आप लोगों की, आप लोगों का आशीर्वाद मुझ पे हमेशा बना रहे, यही मैं आप लोगों से उम्मीद करती हूँ।
सिंपल सी बात है, मैडम के अंदाज में ही कहा जाए कि इस कनेक्ट को सब्सक्राइब करने के लिए, मैडम अपने अंदाज में कहा जाए जरा।
ओह यस, इस चैनल को आपको तुरंत से तुरंत सब्सक्राइब करना होगा, कमेंट करना होगा, बताना होगा कि कैसा लगा ये आपको interview. Ji, thank you, thank you so much.
Thank you madam. भाई साहब ये थी हमारी Garima Parihar मैडम, जिन्होंने बताया कि भोजपुरी में क्या है धमाल और किस तरीके से पावर स्टार के साथ कर रहे हैं रोमांस, और मेगा स्टार की तो बात ही निराली होती है। और ऐसी चटपटी खबरों के लिए ना फटाफट आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.